हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं आपका favourite channel garden Gyan. Thank you. नमस्कार दोस्तों, Garden Gyan चैनल में आप लोगों का फिर से स्वागत करता हूं। आइए देखते हैं इस हफ्ते का मेरा Garden अपडेट। इस टाइम पर दोस्तों ज़्यादातर मैं रोज़ पर फोकस कर रहा हूं। गमले में इसके बहुत सारे वीड्स आए थे दोस्तों, उनको सब हटा रहा हूं और फंजीसाइड और आपका बोन मिल, एनपीके और टॉप रोज, ये सब बराबर दे रहा हूं मैं। और देखिए उसका रिजल्ट, अभी से फूलों से भर गया है मेरा Garden. और देखिए हर वैरायटी पर फूल आया हुआ है। वीड्स दोस्तों रेगुलर हटाइए गमले से, नहीं तो वहाँ से ये आपका इंसेक्ट कीड़े सब लगते हैं गुलाब में। और ब्लैक स्पॉट अगर आपको दिखे पत्तों में तो उसे आप हटा दीजिए, पत्ते को निकाल दीजिए, नहीं तो वो दूसरे प्लांट में भी स्प्रेड करता है दोस्तों, वो फंगल डिजीज होता है। अगर आप रेगुलर फंजीसाइड का स्प्रे कर रहे हैं तो कोई बात नहीं। और गुलाब को खुले जगह पे रखिए, किसी भी ए, कोने में मत रखिए, जहाँ पे एयर का जाना आना हो, सेंटर में रखिए ऐसा। और क्लाउडी सीजन में दोस्तों सनलाइट ना भी मिले तो उसको लाइट मिलना चाहिए। दोस्तों बहुत सारे लोग पूछते हैं आप गुलाब कहाँ से लेते हैं, ऑनलाइन परचेस करते हैं क्या? जी हाँ, ये ऑनलाइन मिल जाता है। ये कोलकाता का Puspanjali Nursery है, आ, उनको आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये उनका वेबसाइट भी है, वेबसाइट से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। उनके पास बहुत सारा वैरायटी है दोस्तों गुलाब का। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका नंबर भी दे दूंगा दोस्तों, आप व्हाट्सएप से भी उनको मैसेज करके मंगा सकते हैं। ये देखिए न्यू ब्लैक डिलाइट, इसका फोल्ड बहुत अच्छा दिखता है और वाटर ड्रॉप सब लगे हुए हैं देखिए बारिश से। आप अगर बिगिनर्स हैं दोस्तों तो गुलाब का मिनी वैरायटी और फ्लोरीबुंडा सिलेक्ट कीजिए और हाइब्रिड टी अभी मत लीजिए। अगर आपका एक्सपीरियंस हो जाए तो हाइब्रिड टी ग्रो कीजिएगा। हाइब्रिड टी दोस्तों बहुत बड़ा फ्लावर देता है, लेकिन विंटर में अच्छा दिखता है। अभी उसका फ्लावर उतना अच्छा नहीं आता है, लेकिन वो मिनिएचर है और फ्लोरीबुंडा जो है वो सब वैरायटी साल के हर महीने में आपको अच्छा फूल दे देते हैं।
और पोलियंथा वैरायटी का गुलाब भी आप लगाइए, जो कि बटन Rose जैसा होते हैं, बहुत छोटे छोटे और ढेर सारा फूल देते हैं वो। ये कश्मीरी गुलाब है, ये भी आप ट्रायल कर सकते हैं। इसका कोई ज़्यादा मेंटेन करना नहीं पड़ता है दोस्तों। बर्ड्स देखिए अभी से इतना आ रहे हैं, विंटर में तो ये पूरा भर जाएंगे फूलों से। ये एक साथ बहुत सारे आते हैं। ये देखिए, ये पोलियंथा वैरायटी का है बटन Rose. और एक बात मैं कहूँगा दोस्तों, आप अगर गुलाब लगा रहे हैं तो उसको टाइम देना पड़ेगा आपको। रोज़ गुलाब के लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा। ये दूसरे प्लांट का जैसा नहीं है जो आप लगा दिए और फूल उसमें आ जाएगा। उसको रेगुलर आपको केयर करना पड़ेगा और टाइम देना पड़ेगा। नहीं तो आप गुलाब मत लगाइए, दूसरे प्लांट पे फोकस कीजिए। अगर आप सीरियस गार्डनर हैं तो गुलाब लगाइए। और मेरा एक video है गुलाब की पूरी जानकारी, वो video आप देखिए। और उसके लिए कुछ फर्टिलाइज़र, कुछ प्रोडक्ट चाहिए जो कि मैं वहाँ पे मेंशन किया हूँ, वो सब आप रखिए और गुलाब पे मेहनत कीजिए। देखिएगा आपके फूल भी बहुत अच्छा खिलेगा, आपके Garden में भी गुलाब ढेर सारा आएगा। गुलाब का और एक अच्छी बात है दोस्तों, ये पेरिनियल होता है। ये एक बार आप लाए तो सालों साल चलता है। लेकिन बहुत सारा लोग कंप्लेन करते हैं हमारा समर में ख़त्म हो गया गुलाब, मर गया। तो दोस्तों आपको ग्रीन नेट लगाना पड़ेगा समर में, और ग्रीन नेट अगर नहीं है तो किसी शेडी एरिया में आपको रखना पड़ेगा, बड़े से पेड़ के नीचे। ये देखिए, ये मिनिएचर वैरायटी है, मिनी फ्लोरा रेड में, और बर्ड्स देखिए बहुत सारे हैं। इसका फ्लावर भी दोस्तों बीस दिन लास्टिंग करता है। और ये देखिए, ये डेविड ऑस्टिन वैरायटी का है, ऑरेंज शेड में। इसका फोल्ड बहुत अच्छा लगता है, सेंटर इसका फोल्ड होके आता है। नेक्स्ट डे मैं आपको दिखाऊंगा इस फ्लावर को, देखिएगा। और थोड़ा खिलने के बाद इसका सेंटर पता चलेगा आपको। ये देखिए, नेक्स्ट डे सेंटर ऐसे फोल्ड होके आता है इसका। बहुत बढ़िया वैरायटी, जुबली सेलिब्रेशन। और ये है प्रिंसेस डी मोनेको। एक साथ देखिए कितना सारा खिला हुआ है।
और ये देखिए कलकत्ता थ्री हंड्रेड, बहुत ही खुशबूदार और स्ट्राइप देखिए इसका बहुत सुंदर लगता है दोस्तों। ये और दो तीन आए हुए हैं और साइज़ देखिए अभी से कितना बड़ा दे रहा है ये। और दोस्तों आप बिगिनर्स हैं तो ये समर स्नो आप लगाइए, ये जो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं वैरायटी, ये डिजीज फ्री होता है दोस्तों और हर सीजन में ये फ्लावरिंग करता है, समर में भी। और फूल्स का साइज बड़ा नहीं होने पर भी बहुत सारा खिलता है और बिगिनर्स के लिए तो मैं कहूँगा बेस्ट गुलाब है। ये था दोस्तों गुलाब के ऊपर मेरा एक छोटा सा video. अगर आपको अच्छा है, लगा है तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर जल्द मिलते हैं और एक नए video में, तब तक के लिए नमस्कार।